तो भैया आज के इस वीडियो में आपको टॉप फाइव एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जो कि android twelve में फुली सपोर्टेड है और जिसकी सहायता से आप अपने free fire गेम को कीबोर्ड और माउस लगा के मोबाइल में ही खेल सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Tech Gyan By Vivek. चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें Tech Gyan By Vivek channel को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस लिस्ट में जो भी एप्लीकेशंस है वो hundred percent ban safe application है, उसमें आपकी आईडी बैन नहीं होगी और आप अपनी मेन आईडी से भी इसमें खेल सकते हैं। तो लिस्ट में सबसे पहला एप्लीकेशन है हमारा panda mouse pro. तो ये एक बहुत ही पुराना एप्लीकेशन है, जैसा कि आप जानते हैं। इसमें आपको गेम खेलने के लिए इसे एक्टिवेट करना पड़ता है। इसको मैंने फिफ्थ नंबर पे इसलिए रखा है क्योंकि ये android twelve में बाय डिफ़ॉल्ट सपोर्टेड नहीं है दोस्तों। तो android twelve के सपोर्ट के लिए आपको इसको न्यू स्क्रिप्ट से एक्टिवेट करना पड़ता है और android twelve में अनट्रस्टेड टच को अनब्लॉक करने के लिए एक एडिशनल कमांड चलानी पड़ती है। एक बात और दोस्तों, इसका यूज़ करके जब भी आप free fire गेम को खेलते हैं तो गेम में माउस की सेंसिटिविटी ऑटोमेटिक हाई हो जाती है, जिसकी वजह से आपको थोड़ी प्रॉब्लम आती है। और साथ ही साथ ये एक पेड एप्लीकेशन भी है जो आपको प्ले स्टोर पे दो सौ रुपये में लगभग देखने को मिलेगा। इन्हीं सब प्रॉब्लम्स की वजह से मैंने इसे फिफ्थ नंबर पर रखा हुआ है। तो यहाँ पे चौथा एप्लीकेशन निकल के आता है tc games. तो tc games एक बहुत ही अच्छा कीमैपर एप्लीकेशन है जो android twelve में फुली सपोर्टेड है दोस्तों, और जिसका यूज़ करके आप free fire गेम को कीबोर्ड और माउस लगा के खेल सकते हैं। लेकिन इसको यूज़ करने के लिए आपको एक पीसी चाहिए होगा। बेसिकली इसमें आप अपने मोबाइल को पीसी से कनेक्ट करते हैं और मोबाइल गेम्स को पीसी में मिरर करके कीबोर्ड और माउस लगा के खेल सकते हैं। और साथ ही साथ इसमें आप एडवांस लेवल की की मैपिंग भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको एडवांस लेवल की की मैपिंग चाहिए तो आपको इसका वीआईपी वर्जन परचेज करना पड़ेगा। इसी सब कारण की वजह से मैंने इसे फोर्थ नंबर पर रखा हुआ है। तो यहाँ पे थर्ड नंबर पे आता है geekgamer ऐप। तो geekgamer एक बहुत ही एडवांस लेवल का कीमैपर ऐप है जिसका यूज़ करके आप अपने free fire गेम को कीबोर्ड और माउस के साथ खेल सकते हैं। लेकिन इसमें आपको एक डिवाइस खरीदना पड़ता है जिसका नाम है मिक्स प्रो, जो कि आपको अमेजन में लगभग बाईस सौ रुपये में और यहाँ पे बैंगूर में आपको लगभग तेरह सौ रुपये में मिल जाता है। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि इससे जब आप free fire को खेलते हैं तो इसमें आपको ऑटोमेटिक सेंसिटिविटी हाई का प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलता। और साथ ही साथ इसमें जॉयस्टिक प्रॉब्लम के लिए इसमें आपको रेडियस नाम की की मैपिंग मिलती है, जिससे आप अपने जॉयस्टिक प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट ये android twelve में सपोर्टेड नहीं है दोस्तों। android twelve के सपोर्ट के लिए इसमें आपको एक अनट्रस्टेड टच को अनब्लॉक करने वाली ए डी बी कमांड चलानी पड़ती है, तब जाके ये android twelve में सपोर्ट करता है। यही रीज़न है कि मैंने इसे थर्ड नंबर पर रखा हुआ है। उसके बाद सेकेंड नंबर पे है flydigi game center app. ये भी एक मिक्स प्रो की तरह बहुत ही एडवांस लेवल का कीमैपर ऐप है जिसमें आप मोबा, एफ पी एस और मैक्रो जैसी की मैपिंग कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी आपको एक डिवाइस खरीदना पड़ता है जिसका नाम है flydigi q one, जो कि अमेजन में आपको लगभग पैंतालीस सौ रुपये में और बैंगूर में लगभग आपको बाईस सौ रुपये में पड़ जाता है।
तो इसका प्राइस ज़रूर हाई है दोस्तों, लेकिन ये android twelve में फुली सपोर्टेड है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। बस अगर आपका कोई पुराना मीडियाटेक फ़ोन है तो आपको इसे क्लासिक मोड में स्विच करना पड़ेगा और इसे एक्टिवेट करना पड़ेगा, यानी कि पैसा हाई और एक्टिवेशन भी भाई, इसलिए मीडियाटेक वाले मिक्स प्रो के साथ जाएं तो बेहतर होगा। उसके बाद फाइनली नंबर वन पे निकल के आता है mantis mouse pro. ये एक बिल्कुल ही नया एप्लीकेशन है दोस्तों, जो अभी अभी लॉन्च हुआ है, जो कि panda mouse pro की तरह ही काम करता है और इसको भी यूज़ करने के लिए आपको इसे एक्टिवेट करना पड़ता है। तो एक्टिवेशन आप single mobile, mobile to mobile या फिर पीसी से किसी भी तरीके से कर सकते हैं। उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा। तो इसमें सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों कि android twelve में फुली सपोर्टेड है और साथ ही साथ ये बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है, जिसे आप प्ले स्टोर से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें आप माउस की छः बटन तक की की मैपिंग कर सकते हैं, जो कि इसका प्लस पॉइंट है। बस इसमें एक बात है कि एडवांस लेवल की की मैपिंग करने के लिए आपको इसका प्रो वर्जन परचेस करना पड़ेगा, जो कि आपको लगभग चार सौ साठ रुपये का पड़ेगा। तो बिना प्रो वर्जन के भी आप इससे अच्छा खासा गेम कीबोर्ड और माउस लगा के खेल सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हुए होंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन आइकन को भी क्लिक कर दें, ताकि ऐसे ही जो वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहता हूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।